दोस्तों, आज के इस आधुनिक युग में नई पीढ़ी अपने धर्म और संस्कृति, पूजा पाठ के नाम से दूर भागती है। कई बच्चों को तो अपने सनातन धर्म और संस्कृति के बारे में ज्ञान ही नहीं है। हमारा उद्देश्य है कि हम अपनी वीडियो के माध्यम से सभी को अपने सनातन धर्म और पौराणिक ग्रंथों के बारे में जानकारी दें, ताकि यह ज्ञान सभी को मिल सके। इसलिए आप सभी से हमारी विनती है कि वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ब्रह्मा जी के पौत्र क्षुप एवं महर्षि,च्यवन के पुत्र दधीचि आपस में घनिष्ठ मित्र थे। एक बार दोनों में एक विवाद उठ खड़ा हुआ। विषय था क्षत्रिय श्रेष्ठ है अथवा ब्राह्मण। क्षुप का कहना था कि क्षत्रिय श्रेष्ठ है, जबकि दधीचि ब्राह्मण को श्रेष्ठ बता रहे थे। उनका विवाद कुछ ज्यादा ही बढ़ गया। उग्र स्वभाव के दधीचि ने अपने बाएं हाथ की मुष्टि से क्षुप के मस्तिष्क पर आघात कर दिया। मुष्टि का प्रहार होते देख क्षुप क्रोधित हो उठा। उसने अपना वह वज्र उठाया जो उसने तपस्या करके पितामह ब्रह्मा से प्राप्त किया था और उसे दधीचि पर चला दिया। वज्र के वार से दधीचि की पसलियां टूट गईं और वह बेहोश होकर नीचे गिर गए। फिर जैसे ही उनकी मूर्छा भंग हुई, उन्होंने अपने योग बल से शुक्राचार्य का स्मरण किया। तुरंत ही शुक्राचार्य वहां उपस्थित होकर बोले, क्या हुआ वत्स, तुम्हें ये चोट कैसे लगी? दधीचि ने कराहते हुए कहा, आचार्य, पितामह के पौत्र क्षुप द्वारा मुझ पर वज्राघात किया गया है। पीड़ा से मेरी बुरी हालत हो रही है, कुछ उपाय कीजिए। शुक्राचार्य तुरंत उपचार में जुट गए और कुछ ही पलों में दधीचि की टूटी पसलियों को जोड़ दिया। दधीचि फिर से स्वस्थ हो गए। उन्होंने शुक्राचार्य का आभार व्यक्त करते हुए कहा, आचार्य, आपने तो मुझे क्षण मात्र में ही एकदम स्वस्थ कर दिया। कहां से सीखी यह विद्या आपने? यह सब देवाधिदेव mahadev की कृपा का फल है। मैंने उन्हीं से यह ज्ञान सीखा था। तुम भी यदि चाहो तो उनसे सब कुछ प्राप्त कर सकते हो। भोले भंडारी बहुत ही दयालु हैं। शुक्राचार्य दधीचि को shiv साधना की विधि बताकर लौट गए और दधीचि shiv साधना में लीन हो गए। उन्होंने वर्षों कष्ट सहकर shiv की तपस्या की। अंत में उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर shiv प्रकट हुए और उनसे वरदान मांगने को कहा। दधीचि ने shiv को प्रणाम करके कहा, भगवान, यदि आप मेरी तपस्या से प्रसन्न हैं तो मुझे ऐसा वरदान दीजिए कि मैं कभी कमजोर न रहूं, किसी शस्त्र का मुझ पर कोई असर न हो, देवताओं के किसी भी अस्त्र शस्त्र से मेरी मृत्यु न हो। shiv ने तथास्तु कहा और अंतर्धान हो गए। दधीचि बदले की आगे में सुलग रहे थे। वे क्षुप के पास पहुंचे और जाते ही उसके सिर में अपनी लात का प्रहार किया। क्षुप कुछ क्षणों के लिए संज्ञा शून्य होकर गिर गया, लेकिन वह तुरंत ही उठा और अपना वज्र निकालकर प्रहार किया। लेकिन दधीचि पर उसका किंचित मात्र भी असर नहीं हुआ था। वज्र उनके शरीर से यूं टकराया जैसे किसी ठोस फौलादी वस्तु से टकराया हो। फिर इससे पहले कि दधीचि उस पर फिर से वार करते, वह वहां से भागकर एक निर्जन स्थान में पहुंचा और विष्णु की आराधना करनी आरंभ कर दी। विष्णु प्रकट हुए क्षुप ने उनकी स्तुति करते हुए कहा, भगवन, मैं दधीचि को जीतना चाहता हूं, मेरी इच्छा पूर्ण करें। वत्स, मैं तुम्हें ऐसा वर देने के लिए विवश हूं। दधीचि भगवान शिव का परम भक्त है और मैं भगवान शिव के भक्त का कोई अहित होते नहीं देख सकता। तुम कोई और वर मांग लो। विष्णु की बात सुनकर क्षुप सोच में पड़ गया। फिर कुछ क्षण बाद बोला, भगवान, यदि आप ऐसा नहीं कर सकते तो कम से कम दधीचि से मेरी संधि ही करा दीजिए। अगर ऐसा नहीं हुआ तो वह अवश्य ही मेरी हत्या कर डालेगा। विष्णु ने क्षुप की बात पर सहमति जताई और वे उसे लेकर दधीचि के पास पहुंचे। विष्णु ने ब्राह्मण का वेश धारण किया और क्षुप को एक जगह रुकने को कहकर स्वयं दधीचि के पास पहुंचे। दधीचि ने ब्राह्मण का स्वागत सत्कार करके कहा, मेरे अहोभाग्य, आइए विप्रवर, मुझ गरीब के पास आने का कैसे कष्ट किया। मैं आपसे कुछ मांगने आया हूं मुनिवर। आप shiv के परम भक्त हैं, आशा है निराश नहीं करेंगे। दधीचि ने अपनी अंतरशक्ति से तुरंत विष्णु को पहचान लिया। विष्णु के इस तरह छल करके कुछ मांगने के प्रयोजन को भी वे भांप गए। अत बोले, मैंने आपको पहचान लिया है देव, किंतु इस तरह वेश बदल कर आने का क्या प्रयोजन है? अगर आप क्षुप के जीवन दान को मांगने आए हैं तो मैं असमर्थ हूं। क्षुप मेरे हाथों जरूर मरेगा। दधीचि की बात सुनकर विष्णु अपने असली रूप में आ गए और बोले, लेकिन क्षुप मेरा भक्त है और मैं अपने भक्त का कोई अहित होते देखना मैं कैसे बर्दाश्त कर सकता हूं? तुम्हें मेरे कोप का भाजन बनना पड़ेगा। दधीचि बोले, भगवान शिव का भक्त दुनिया में किसी से भी नहीं डरता प्रभु, आप जो चाहें शौक से कर लीजिए। दधीचि की बात सुनकर विष्णु को क्रोध आ गया। उन्होंने चक्र का प्रयोग दधीचि पर कर दिया, लेकिन उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ। चक्र उनकी उंगली से घुसा, आगे बढ़ा और फिर तुरंत ही वापस उनकी उंगली पर आकर टिक गया। दधीचि ने हंसते हुए कहा, यह चक्र मुझ पर प्रहार नहीं कर सकेगा प्रभु, आपने देख ही लिया है।
क्योंकि यह चक्र भी तो भगवान शिव द्वारा ही आपको दिया हुआ है। भगवान शिव के भक्त का यह चक्र कैसे अहित कर सकता है? दधीचि की बात सुनकर भगवान विष्णु ने उन्हें प्रणाम किया। फिर उन्होंने संकेत से एक ओट में छिपे क्षुप को बुलाया और उसे दधीचि के सामने करते हुए बोले, क्षुप से बहुत बड़ी भूल हो गई थी विप्रवर, आप इसे क्षमा कर दीजिए। इसे मालूम नहीं था कि ब्राह्मण की शक्ति राजा महाराजा यहां तक कि देवों से भी बड़ी होती है। इसका अपराध क्षमा करें। क्षुप दधीचि के चरणों में गिर गया। उसने दधीचि से क्षमा याचना की, मुझे क्षमा कर दो मित्र, मुझसे बहुत बड़ा अपराध हो गया था। अहंकार में आकर मैं ब्राह्मण की शक्ति को समझ नहीं सका था, मुझे क्षमा कर दो। करुण हृदय दधीचि ने कहा, तुमने अपनी भूल की क्षमा मांग ली, यही उचित है। पश्चाताप सारे पापों को धो देता है। मैं तुम्हें क्षमा करता हूं। हम मित्र हैं और आगे भी मित्र ही रहेंगे। दोनों का मिलन कराकर विष्णु वापस अपने धाम लौट गए। क्षुप अपने निवास स्थान पर चला गया और दधीचि अपनी कुटिया में दाखिल हो गए। और फिर कई वर्षों तक दधीचि भगवान शिव की आराधना में लीन हो गए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कृपया कमेंट में जरूर बताएं और अपने मित्रों में वीडियो को शेयर जरूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय श्री राम, har har mahadev.